हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस टॉपिक में हम अर्थव्यवस्था के प्रकार, चूँकि एनसीईआरटी के सिलेबस के अकॉर्डिंग ये ए, सारे क्वेश्चन आंसर हैं तो इसको देखते हैं। तो सबसे पहले हम अर्थव्यवस्था के प्रकार, उससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन देखेंगे। तो शुरू करते हैं। इसके अलावा और भी है, क्षेत्रक है जो कि हमारे के वी के वी एस के टी जी टी में सिलेबस के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन आंसर है। तो शुरू कर लेते हैं। भारत की सबसे पहला क्वेश्चन है, भारत की अर्थव्यवस्था है, तो ये है मिश्रित, क्योंकि यहाँ पर क्या है, किसी एक उसमें नहीं है, ये अर्थव्यवस्था कैसी है, मिश्रित है। तो मिश्रित अर्थव्यवस्था है एक ऐसी व्यवस्था का आधार है जिसमें सार्वजनिक, सार्वजनिक भी है और निजी दोनों क्षेत्र के सह अस्तित्व होता है। तो मिश्रित अर्थव्यवस्था का क्या अर्थ है यहाँ पर, जिसमें सार्वजनिक एवं निजी दोनों क्षेत्र आए, उसको क्या बोलते हैं, मिश्रित अर्थव्यवस्था। सार्वजनिक क्षेत्रों पब्लिक सेक्टर पर सरकार का पूरा का पूरा नियंत्रण होता है और जबकि निजी क्षेत्रों पर किसी व्यक्ति या संगठन का स्वामित्व होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो निम्नलिखित कथनों पर विचार करते हैं। आ, सबसे पहला है, भारत की अर्थव्यवस्था एक विकासशील अर्थव्यवस्था है। दूसरा क्या कह रहा है, एक विकासशील अर्थव्यवस्था में कृषि क्षेत्र विकसित होता है जबकि उद्योगों के विकास में कमी आती है। तो भारत की अर्थव्यवस्था एक विकासशील अर्थव्यवस्था है, तो ये क्या हो जाएगा, बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। विकासशील अवस्था, तो ये क्या है, यहाँ पर गलत हो जाएगा, ये यहाँ पर गलत हो जाएगा। दूसरा जो है, एक विकासशील अर्थव्यवस्था में कृषि क्षेत्र विकसित होता है जबकि उद्योगों के विस्तार में कमी आती है। तो केवल यहाँ पर दो जो है वो यहाँ पर क्या है, असत्य है। तो यहाँ पर असत्य कथन पूछा है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, केवल दो। तो याद रखना है, यहाँ पर देखना है कि असत्य पूछा है या सत्य पूछा है। तो असत्य में हमारा दूसरा गलत है, बाकी जो पहला है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। तो भारत की अर्थव्यवस्था एक विकासशील अर्थव्यवस्था है। आगे, आगे देखते हैं, तो यहाँ पर क्या है, कथन दो असत्य है, क्योंकि एक विकासशील अर्थव्यवस्था में आधुनिक औद्योगिक क्षेत्र छोटा होता है परंतु इसका आकार लगातार विस्तृत होता रहता है और कृषि तथा ग्रामीण अर्थव्यवस्था संकुचित होती जाती है। विकासशील देशों की अर्थव्यवस्था प्राथमिक या द्वितीय क्षेत्रों पर आधारित होती है, क्योंकि विकासशील अर्थव्यवस्था में कृषि क्षेत्र का योगदान कम होता जाता है और द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र का योगदान बढ़ता जाता है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, पूंजीवादी व्यवस्था में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं पाई जाती है? तो सबसे पहला है उत्पादन के साधनों पर सरकार का स्वामित्व होता है। कौन सी विशेषता नहीं पाई जाती, नहीं हमको देखना है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में कौन सी विशेषताएँ नहीं है? तो उत्पादन के साधनों पर सरकार का स्वामित्व होता है, उत्पादन के साधनों पर निजी स्वामित्व होता है, तो पूंजीवादी है तो क्या है यहाँ पर, ये वाला तो सही हो जाएगा। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था विशेषता नहीं है तो ये वाला तो बिल्कुल सही हो जाता है। बाजार में निर्गत को बेचने के लिए उत्पादन किया जाता है, ये भी सही है। और श्रमिकों की सेवाओं का क्रय विक्रय एक निश्चित कीमत पर होता है, तो ये भी सही है। हमारा क्या आंसर सही नहीं है, विशेषता नहीं मिलती तो उत्पादन के साधनों पर सरकार का अस्तित्व होता है, ये यहाँ पर बिल्कुल सही नहीं है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पूंजीवादी अर्थव्यवस्था जिसको पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के अंतर्गत उत्पादन के साधनों पर सरकार का नहीं बल्कि निजी निजी व्यक्ति का या फिर किसी संगठन का स्वामित्व होता है, जिसके अंतर्गत बाजार में निर्गत को बेचने के संदर्भ में ही, मतलब हमने जो उत्पादन किया है वो सिर्फ और सिर्फ बेचने के उद्देश्य से किया है। क्योंकि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में लाभ अर्जित करना हमारा क्या है, पहला मुख्य उद्देश्य होता है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में श्रमिकों की सेवाओं का क्रय विक्रय एक निश्चित कीमत द्वारा निर्धारित होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में निवेश व्यय का अर्थ है। तो निवेश व्यय में क्या है, क्या अर्थ होगा यहाँ पर, उत्पादन क्षमता में वृद्धि लाने हेतु उद्यमी, उद्यमी मतलब जिसका व्यापार है, द्वारा किए जाने वाला उधार, उधार तो नहीं होगा, ये गलत हो जाएगा। उत्पादन क्षमता में वृद्धि लाने, वृद्धि लाने हेतु किया जाने वाला व्यय, तो ये वाला जो है ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। तो बी हमारा ऑप्शन सही होता है। सी क्या कह रहा है, उत्पादन क्षमता को नियंत्रण करने हेतु उद्यमी द्वारा किए जाने वाला शेष संप्राप्ति का प्रयोग, तो ये भी नहीं होगा। व्याख्या देख लेते हैं, आंसर हमारा क्या है, बी ही यहाँ पर सही है। व्याख्या देखते हैं, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में निवेश व्यय का अर्थ है उत्पादन क्षमता में वृद्धि लाने हेतु किया जाने वाला व्यय होता है। इससे उत्पादन की प्रति इकाई में भी वृद्धि होती है एवं मांग के अनुरूप पूर्ति को बनाया, बनाए रखा जा सकता है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में कोई भी उद्यमी लाभ प्राप्ति के बिना व्यय करना नहीं चाहता।
यदि बाजार में वस्तु या वस्तु या सेवाओं की मांग कम हो जाती है तो ऐसी स्थिति में उद्यमी निवेश व्यय को रोक देता है। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है समष्टि अर्थशास्त्र में अर्थव्यवस्था को निम्नलिखित में से किस क्षेत्रक के रूप में देखा जाता है? तो समष्टि अर्थशास्त्र में अर्थव्यवस्था को किस क्षेत्रक के रूप में देखा जाता है? तो यहाँ पर फार्म हो गया, सरकार हो गया, परिवार, बाह्य क्षेत्रक, इन सब में देखा जाता है। तो ये डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। समस समष्टि अर्थशास्त्र यानी मैक्रो economics में अर्थव्यवस्था को एक फार्म, सरकार, परिवार एवं बाह्य क्षेत्र के रूप में देखा जाता है। समष्टि अर्थशास्त्र के समग्र मांग एवं समग्र पूर्ति का उल्लेख किया जाता है। अर्थव्यवस्था को समझने के लिए समष्टि अर्थव्यवस्था को आ, समझना अति आवश्यक होता है। इसके अंतर्गत अर्थव्यवस्था को समग्र नीतियों को संचालित किया जाता है। समष्टि अर्थशास्त्र वित्तीय संचालन से लेके बजट संबंधित कार्यकलापों के अध्ययन में मुख्य भूमिका निभाता है। अब हम यहाँ पर इम्पोर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं कि अर्थ अर्थ व्यवस्था के क्षेत्रक, जो कि हमने एनसीईआरटी में हमने जब हम एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो वहाँ पर देखेंगे कि प्राथमिक है, द्वितीय है और तृतीयक, यानी primari, secondary एंड टर्जरी। तो तीन क्षेत्रक हमने पढ़ने को हमको मिलते हैं एनसीईआरटी की बुक में। तो इसको देख लेते हैं क्या है क्वेश्चन। तो निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सबसे पहला है कि जब किसी प्राकृतिक संसाधन का उपयोग उपयोग किसी वस्तु का उत्पादन किया जाता है तो इसे प्राथमिक क्षेत्र की गतिविधि कहा जाता है। किसी अर्थव्यवस्था में किए जाने वाला क्रियाकलापों को मुख्य तीन वर्गों में, जैसे प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय वर्गीकृत किया जाता है। तो मैंने पहले ही बताया था। तो यहाँ पर कौन सा सही है? तो दूसरा तो बिल्कुल सही है। और इसमें क्या है, जब किसी प्राकृतिक संसाधन का प्रयोग करके किसी वस्तु का उत्पादन किया जाता है तो ये भी क्या है, बिल्कुल सही है। तो आंसर हमारा क्या हो क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन। तो ये वाला जो है सही है। आगे व्याख्या देख लेते हैं कि जब प्राकृतिक संसाधन का उपयोग करते हैं करके किसी वस्तु का उत्पादन किया जाता है तो प्राथमिक मतलब यहाँ पर जैसे हमको कपड़ा कपड़ा क्या है बनाना है तो उसके लिए हमें कॉटन को क्या है यूज़ करना पड़ेगा। कॉटन कॉटन प्लांट हमको उगाने होंगे तभी तो हम उससे हम रेशे बनाएँगे और फिर रेशे से हम क्या कपड़ा बनाएँगे। तो ये जो कॉटन प्लांट उगाने का काम है ये किसमें आ जाएगा, हमारा प्राथमिक क्षेत्र की गतिविधि के अंतर्गत ही आएगा, क्योंकि इसमें हमने क्या किया है, प्राकृतिक प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करके ही किसी वस्तु का उत्पादन किया है।
आगे है, चूँकि ये उन सभी उत्पादों का आधार है, मतलब बेस क्या है हमारा, प्राइमरी क्षेत्रक ही है, यानी कि प्राथमिक या ही है। अगर हमारे पास प्राइमरी क्षेत्रक नहीं होगा तो बाकी के भी नहीं होंगे। आगे देखते हैं, चूँकि ये उन सभी उत्पादों का आधार है जिन्हें हम क्रमशः निर्गत करते हैं, चूँकि हम अधिकांश प्राकृतिक उत्पादों को कृषि, डेयरी, मत्स्य, वनों से प्राप्त करते हैं, इसलिए ये क्षेत्र जो है कृषि एवं सहायक क्षेत्र भी कहलाते हैं। तो इसका दूसरा प्राथमिक का ही एक दूसरा नाम है कृषि या सहायक क्षेत्रक, तो इसको भी कहते हैं। आगे है किसी प्राथ अर्थ किसी अर्थव्यवस्था में किए जाने वाला क्रियाकलापों को मुख्यतः तीन वर्गों में प्राथमिक यानी कि कृषि, मत्स्य, खनन और द्वितीय जो है विनिर्माण व तृतीय जो है क्षेत्र को हम सेवा क्षेत्र में वर्गीकृत किया जाता है। तो पहले वाले को हम कृषि या सहायक कहते हैं, द्वितीय वाले को विनिर्माण और सॉरी द्वितीय वाले को विनिर्माण और तृतीय वाले को सेवा क्षेत्र। तो इनके प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्जरी के अलावा भी नाम है, वो भी हमें याद रखना है। आगे देखते हैं, भारत में द्वितीय क्षेत्र में सम्मिलित है। तो अभी हमने देखा था कि द्वितीय क्षेत्र में क्या है, विनिर्माण, मतलब कि हमने कॉटन तो प्लांट से ले लिया, अब उस कॉटन से हम रेशे कैसे बनाएंगे, तो ये जो विनिर्माण मतलब उसमें से कुछ निर्माण करने का जो कार्य है वो द्वितीयक में जाएगा, तो यहाँ पर विनिर्माण जो है वो सही हो जाएगा। बाकी डेयरी, मत्स्य ये सारे के सारे जो हैं प्राइमरी वाले हैं, प्राइमरी सेक्टर के हैं। आगे है व्याख्या देख लेते हैं। विनिर्माण क्षेत्र को विनिर्माण क्षेत्र को द्वितीय क्षेत्र में सम्मिलित किया जाता है। विनिर्माण विनिर्माण क्षेत्र के अंतर्गत ऐसे कार्यों को शामिल किया जाता है जिसके द्वारा वस्तुओं व सेवाओं का उत्पादन तथा कच्चे माल का उपयोग किया जाता है। इस क्षेत्र के अंतर्गत लोहे, इस्पात उद्योग, एल्यूमीनियम उद्योग, रासायनिक उर्वरक उद्योग इत्यादि आते हैं। कृषि व खनन, डेयरी, मत्स्य, वानिकी इत्यादि सभी प्राथमिक क्षेत्र की आर्थिक क्रियाएं हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत में सेवा क्षेत्र यानी कि यहाँ पे टर्जरी जो है हमारा तृतीय क्षेत्र, उसके बारे में क्या चीज़ें सम्मिलित हैं। तो खनन और उत्खनन तो ये वाला नहीं होगा। परिवहन और संचार, तो ये तो परिवहन और संचार क्या है, एक प्रकार की सेवा ही है, तो दूसरा हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर सही हो जाएगा। होटल और पर्यटन भी क्या है यहाँ पर हमारा तृतीय में ही आएगा क्योंकि ये भी एक सेवा का ही है, तो दो और तीन यहाँ पर सही हो जाएगा। दूसरा सही है और तीसरा खनन और उत्खनन जो है वो प्राइमरी में आएगा। वानिकी और मत ए, मछली पालन, मत्स्यिकी, ये जो है ये भी नहीं आएगा, ये प्राइमरी में आएगा। तो हमारा दो और तीन क्या है, सही हो जाएगा। भारत में सेवा क्षेत्र में परिवहन और संचार तथा होटल और पर्यटन सम्मिलित है। ये सभी गतिविधियाँ वस्तुओं के स्थान पर सेवाओं को सृजन करती हैं, इसलिए इस क्षेत्र को सेवा क्षेत्र कहते हैं। तो टर्जरी वाले को सेवा क्षेत्र कहते हैं। इसे अर्थशास्त्र की भाषा में तृतीय क्षेत्र कहा जाता है, यानी टर्जरी सेक्टर कहा जाता है। खनन और उत्खनन और वानिकी और ये जो मत्स्यिकी है प्राथमिक क्षेत्र की आर्थिक क्रियाएँ हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए और आर कथन दिया गया है। ए कहता है कि विगत वर्षों में भारत में यद्यपि सभी क्षेत्रों को में उत्पादन में वृद्धि हुई, परंतु सबसे अधिक वृद्धि जो है तृतीय क्षेत्र के उत्पादन में हुई। तो बिल्कुल ये बात बिल्कुल सही है कि तृतीय क्षेत्र के उत्पादन में हुई है। आर क्या कह रहा है कि भारत में प्राथमिक क्षेत्र को प्रतिस्थापित करते हुए तृतीय क्षेत्र बड़े उत्पादक क्षेत्र के रूप में उभरा है। तो जब हम एनसीईआरटी टेंथ क्लास की पढ़ते हैं तो उसमें ये चीज़ बिल्कुल क्या है, मेंशन है। तो यहाँ पर दोनों चीज़ें क्या हो जाएंगी, यहाँ पर सही हो जाएंगी, परंतु एक दूसरे की व्याख्या जो है वो यहाँ पर सही नहीं कर रहे हैं। तो दोनों ही चीज़ें सही हैं कि यहाँ पर जो पिछले सालों में जो है सभी क्षेत्रों में उत्पादन में वृद्धि हुई, परंतु सबसे ज़्यादा जो है तृतीय क्षेत्र की यहाँ पर बात हो रही है कि सबसे ज़्यादा हुई। और आगे कह रहा है कि भारत में प्राथमिक क्षेत्र को प्रतिस्थापित करते हुए तृतीय क्षेत्र सबसे बड़े उत्पादक क्षेत्र के रूप में उभरा है। तो दोनों ही चीज़ें सही है, बस एक दूसरे की व्याख्या जो है वो यहाँ पर सही नहीं है। तो बी ऑप्शन क्या है यहाँ पर सही हो जाएगा। बाकी व्याख्या में देख लेते हैं। तो यहाँ पर है कि सही नहीं है व्याख्या, विगत वर्षों में ये ये तो ठीक है, पढ़ लिया। आगे देखते हैं, भारत में प्राथमिक क्षेत्र को प्रतिस्थापित करने में तृतीय क्षेत्र काफ़ी सीमा तक सफल हुआ है और अर्थव्यवस्था में इस क्षेत्र का महत्व बढ़ गया है। वैश्विक दृष्टिकोण से तृतीय क्षेत्र का विस्तार एक सकारात्मक पहलू है, परंतु देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के हेतु प्राथमिक क्षेत्र कमजोर नहीं होना देना चाहिए। तो हमने एक ग्राफ में हमने देखा था कि किस प्रकार से जो है वो प्राइमरी सेक्टर जो है वो कम होता है। तो इस तरह से जो है ग्राफ था, इस तरह से इसको देखा था। यहाँ पर नीचे प्राइमरी वाला था, फिर यहाँ पर जो है द्वितीय वाला था और टर्जरी वाला जो तृतीय वाला है वो सबसे ज़्यादा बड़ा हुआ था। तो उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर चुनिए। सबसे पहला है, सामान्यतः अधिकांश विकसित देशों के इतिहास में यह देखा गया है कि विकास की प्रारंभिक अवस्थाओं में द्वितीय क्षेत्र क्षेत्र आर्थिक सक्रियता का सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्र रहा है। मतलब यहाँ पर विकसित देशों की बात या हिस्ट्री के बारे में यहाँ पर बात हो रही है, जिसमें बताया कि द्वितीय क्षेत्र आर्थिक सक्रियता में सबसे महत्वपूर्ण सेक्टर रहा है। दूसरा यहाँ पर है कि विकसित देशों में अधिकांश श्रमजीवी लोग सेवा क्षेत्र में ही नियोजित हैं।
आगे है प्राथमिक और प्राथमिक और तृतीय क्षेत्र का विकास जितना अधिक होगा, तृतीय क्षेत्र का विकास उतना ही आ, उतना ही अधिक होगा। तो यहाँ पर असत्य कथन बताना है, तो असत्य कथन ये भी सही है और ये भी सही है। हमारा क्या नहीं है यहाँ पर, ए ऑप्शन यहाँ पर जो है वो असत्य है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ द्वितीय क्षेत्र हमने एनसीईआरटी में देखा था, आ, मतलब जब हम एनसीईआरटी पढ़ते हैं तो उसमें देखता है कि देखते हैं कि ये जो प्राइमरी है, प्राइमरी है वो प्राइमरी होगा तभी जो है secondary होगा, अब जो secondary होगा तभी क्या है टर्जरी होगा। तो इस हिसाब से हमारा ये वाला जो है वो यहाँ पर गलत असत्य हो जाता है और यही हमारा क्या है आंसर है। व्याख्या देख लेते हैं कि सामान्यतः अधिकांश विकसित देशों के इतिहास में देखा जा सकता है कि विकास की प्रारंभिक अवस्था में प्राथमिक क्षेत्र को आर्थिक सक्रियता का सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्र माना जाता था। जैसे जैसे कृषि प्रणाली परिवर्तित हुई, उसी क्रम में कृषि क्षेत्र समृद्ध होता गया तथा उत्पादन में वृद्धि हुई। अनेक लोग दूसरे कार्य में कार्य करने लगे, जिससे शिल्पियों तथा व्यापारियों की संख्या में वृद्धि हुई। इससे अधिकांश इसके अतिरिक्त अनेक लोग परिवहन, प्रशासन और सैनिक इत्यादि कार्यों से जुड़े थे, परंतु इस अवस्था में अधिकांश उत्पादित वस्तुएँ प्राकृतिक उत्पाद थीं जो प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत थी, इसलिए अधिकांश व्यक्ति इसी क्षेत्र में संलग्न थे। आगे देखते हैं, भारत में सकल घरे घरेलू उत्पादन उत्पाद में नीचे दिए गए भिन्न क्षेत्रों में योगदान का कौन सा सही हास्यमान्य क्रम है? तो सकल घरेलू उत्पाद में तृतीयक, द्वितीयक और प्राथमिक। तो तृतीयक, द्वितीयक और प्राथमिक ये जो है हास्य क्रम में है, तो बी ऑप्शन जो है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। भारत में सकल घरेलू उत्पाद में विभिन्न क्षेत्रों के योगदान का क्रम जो है तृतीय, द्वितीय और प्राथमिक। भारत में घरेलू उत्पादन यानी कि जीडीपी की यहाँ पर बात हो रही है। मैं वर्तमान समय में तृतीय क्षेत्र सबसे बड़ा योगदान था, 52% है और द्वितीय क्षेत्र की भागीदारी जो है 30% है तथा प्राथमिक क्षेत्र की हिस्सेदारी 18% है। आगे देखते हैं, भारत में सेवा क्षेत्र के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? तो सबसे पहला है असत्य कथन यहाँ पर बताना है। इसमें उन सेवाओं की संख्या अधिक है जिसमें अत्यंत कुशल और शिक्षित श्रमिकों को रोजगार मिलता है। इनमें उन सेवाओं की संख्या सीमित है जिसमें अधिक कुशल और शिक्षित रोजगारों को, श्रमिकों को रोजगार मिलता है। सी है, इसमें बहुत अधिक संख्या में लोग छोटी दुकानों के मरम्मत कार्य, परिवहन जैसी सेवाओं में लगे हुए हैं। इसका घरेलू, सकल घरेलू उत्पाद में सर्वाधिक योगदान है। तो हमारा यहाँ पर ए ऑप्शन जो है असत्य कथन है, बाकी जो है सारे के सारे जो हैं, सारे के सारे यहाँ पर क्या है, सही हो जाएँगे। व्याख्या देखते हैं। भारत में सेवा क्षेत्र के संदर्भ में ए जो है असत्य है, क्योंकि इसमें उन सेवाओं की संख्या सीमित होती है जिसमें अत्यंत कुशल और शिक्षित श्रमिकों को रोजगार मिला, मिलता है। दूसरी ओर बहुत अधिक संख्या में लोग छोटी दुकानों, मरम्मत कार्यों व परिवहन जैसी सेवाओं में लगे हुए हैं। वे इन सेवाओं में इसलिए लगे हुए हैं क्योंकि उनके पास कोई अन्य वैकल्पिक अवसर नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला है कि संगठित क्षेत्र सरकार द्वारा पंजीकृत होते हैं और उन्हें सरकारी नियमों एवं विनियमों का अनुपालन करना होता है। दूसरा है कि असंगठित क्षेत्र में नियम और विनियम तो होते हैं परंतु उनका अनुपालन नहीं होता है। आगे है, संगठित क्षेत्र के कर्मचारियों को रोजगार सुरक्षा का लाभ मिलता है जबकि असंगठित क्षेत्र के लोगों को यह सुविधा नहीं मिलती है। तो ये भी सही है। भारत में संगठित क्षेत्र में कार्यरत श्रमिकों की संख्या असंगठित क्षेत्र की तुलना में अधिक है। तो यहाँ पर कौन सा सही है? ये वाला तो बिल्कुल गलत है क्योंकि यहाँ पर बताया गया कि जो संगठित क्षेत्र है उसमें संख्या ज़्यादा है, बल्कि ऐसा नहीं है। असंगठित क्षेत्र में क्या है, ज़्यादा है। तो ये वाला गलत हो जाएगा, बाकी पहला दूसरा जो है तीसरा सही है। तो ये जब ए, क्लास टेंथ की ए, जो लास्ट टू लास्ट टू शायद थर्ड या फोर्थ चैप्टर है उससे ये जो है, हाँ शायद शायद नहीं, यहाँ पर लिखा है कि चैप्टर टू में से ये लिया गया है। तो यहाँ पर जो है पहला दूसरा तीसरा सही हो जाएगा, बी ऑप्शन। तो यहाँ पर ये व्याख्या है। तो सबसे पहले हम देखते हैं संगठित क्षेत्र। संगठित क्षेत्र मतलब जैसे कि हमारा आ, सरकारी नौकरी, ठीक है, इसको ऐसे समझ लेते हैं। सरकार द्वारा पंजीकृत होते हैं और उन्हें सरकारी नियमों और विनियमों का अनुपालन करना होता है। इसके विपरीत संगठित क्षेत्र में नियम और विनियम तो होते हैं परंतु उनका अनुपालन नहीं होता है। संगठित क्षेत्र में कर्मचारी कर्मचारियों को रोजगार सुरक्षा का लाभ मिलता है, जबकि वहीं असंगठित में देखते हैं तो कोई सुविधा नहीं होती, उनको दस घंटे से ज़्यादा काम मिलता है, मतलब जितना घंटा तय होता है उससे ज़्यादा उनको काम करना पड़ता है और अतिरिक्त काम के उनको पेमेंट भी नहीं मिलती है। तो ये है असंगठित लोगों के लिए सुविधाएँ। संगठित क्षेत्र के लोगों को नियोक्ता के अन्य दूसरे प्रकार भी लाभ प्राप्त होते हैं, जैसे सवैतनिक छुट्टी, अवकाश काल में भुगतान, भविष्य निधि, सेवानुदान इत्यादि। असंगठित क्षेत्र में इस प्रकार के लाभ का प्रावधान नहीं होता है। तो कथन क्या है हमारा, जो चौथा वाला है वो यहाँ पर गलत हो जाएगा। आगे देखते हैं सार्वजनिक एवं निजी, सार्वजनिक और निजी, तो यहाँ पर भी वही सरकारी वाला है और एक प्राइवेट वाला है, के आधार पर विभाजित किया है, रोजगार की शर्तों के आधार पर। मतलब ये वाला जो सेक्टर है, मतलब ये इस पे किस से उसको डिवाइड किया है, तो यहाँ पर सही आ जाएगा उद्यमों के स्वामित्व के आधार पर कि सरकार का है या फिर प्राइवेट का है। तो उस पर हमने सरकारी और निजी क्षेत्र हम पढ़ते हैं क्लास, क्लास टेंथ की चैप्टर नंबर टू में। आगे देखते हैं सार्वजनिक और निजी क्षेत्र उद्यमों के स्वामित्व के आधार पर विभाजित होते हैं। सार्वजनिक क्षेत्र में उद्यमों पर सरकार का प्रत्यक्ष नियंत्रण एवं निजी उद्यमों पर निजी व्यक्ति या संगठित का स्वामित्व होता है। पूंजीवादी व्यवस्था में निजी उद्यमों को प्रोत्साहित किया जाता है, जबकि साम्यवादी या समाजवादी व्यवस्था में सार्वजनिक उद्यमों को महत्व दिया जाता है। आगे देखते हैं आर्थिक समृद्धि का अर्थ होता है तो देश की राष्ट्रीय आय में वृद्धि। तो आर्थिक समृद्धि का अर्थ होता है कि देश की राष्ट्रीय आय में वृद्धि। अब ये आर्थिक समृद्धि समृद्धि का क्या अर्थ होगा तो इसको समझ लेते हैं। किसी देश की राष्ट्रीय आय में वृद्धि होना ही इसका अर्थ है। आर्थिक समृद्धि का तात्पर्य आर्थिक विकास के साथ साथ आर्थिक उन्नति करना है। आर्थिक समृद्धि से न केवल देश की आर्थिक उन्नति होती है, बल्कि लोगों के जीवन स्तर में भी गुणात्मक सुधार आता है। आर्थिक समृद्धि से जीवन प्रत्याशा संबंध होती है, जिसमें संसाधनों का उपयोग सुनिश्चित सुनियोजित तरीके से किया जाता है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, किसी अर्थव्यवस्था में वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन, वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन के लिए आवश्यक कारक है। तो वस्तुओं सेवाओं के क्या-क्या हमको ज़रूरी है, तो भौतिक पूंजी, श्रम, भूमि, ज्ञान और उद्यम, तो सारे के सारे यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे देख लेते हैं मानव विकास रिपोर्ट निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है। तो मानव विकास रिपोर्ट जो है हमारी यूएनडीपी के द्वारा होती है, यूएनडीपी तो U N D P मतलब यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिसको हम कहते हैं U N D P, United Nation Development Programme द्वारा प्रकाशित की जाती है। U N D P का गठन जो है 1965 में किया गया था। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है और वर्ष 1990 में इस संगठन पर पहली बार मानव विकास रिपोर्ट प्रकाशित की गई थी। पाकिस्तानी अर्थशास्त्री महबूब उल हक और भारतीय अर्थशास्त्री डॉक्टर अमर्त्य सेन के प्रयासों से ये रिपोर्ट तैयार की गई थी। तो इम्पोर्टेंट है, एक पाकिस्तानी है और एक यहाँ पर हिंदुस्तानी है डॉक्टर अमर्त्य सेन, अर्थशास्त्री डॉक्टर अमर्त्य सेन। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे मानव विकास सूचांक सूचांक के अंतर्गत यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के अंतर्गत शामिल नहीं किया गया है? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सामाजिक असमानता को क्या है यहाँ पर इंक्लूड नहीं किया गया है। प्रति व्यक्ति आय है, जन्म के समय संभावित आयु है, विद्यालय और औसत आयु 25 वर्ष या इससे अधिक ये भी है। तो मानव सूचांक यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के अंतर्गत मापदंड के रूप में सामाजिक असमानता को शामिल नहीं किया गया है। मानव विकास सूचांक प्रति व्यक्ति आय, जीवन प्रत्याशा, जन्म के समय संभावित आयु एवं विद्यालयी औसत आयु 25 वर्ष या इससे अधिक मापदंड के आधार पर जारी किया जाता है। अब मानव पूंजी और धारणीय विकास जो है हम अगले उसमें करेंगे। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।